नमस्कार दोस्तों। बजट, आज का प्रश्न है बजट किस तरीके से बजट को हम लोग एनालिसिस करके अपने इन्वेस्टमेंट को एक स्ट्रेटजी प्रोवाइड कर सकते हैं, एक प्लानिंग कर सकते हैं और एक अच्छा रिटर्न्स पा सकते हैं। बजट कितना इंपॉर्टेंट है कि इन्वेस्टर्स के लिए, आज हम डिस्कस करेंगे। अभी एक फरवरी को हमारे देश के फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने बजट जारी किया। एक इंटरिम बजट था, आंतरिक बजट, फुल बजट नहीं कह सकते इसको क्योंकि अभी चुनाव होने वाले हैं, तो चुनाव से पहले का बजट था जिससे ये पता लग जाए कि भाई सरकार पैसे वो कहाँ खर्च करने वाली है। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि इन्वेस्टर्स के लिए बजट के बारे में जानकारी लेना। बजट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक इन्वेस्टर्स हैं, चाहे आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, mutual fund में करते हैं, कहीं भी करते हो, उसके लिए आपका बजट का जानकारी होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत ही ज़रूरी है एक तरफ से कहिए तो। आज बजट के हम लोग ए टू जेड सारे इन्फॉर्मेशंस देखेंगे और देखेंगे कि कौन सा ऐसा सेक्टर है जहाँ पे आपके पैसे इन्वेस्ट करनी चाहिए, कौन से ऐसे शेयर है, कौन सा ऐसा Mutual fund है जहाँ पे आप पैसे इन्वेस्ट करके फ्यूचर में एक अच्छा खासा रिटर्न्स पा सकते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ग्रोथ रेट के बारे में। तो ग्रोथ रेट की अगर देखें तो आप देख सकते हैं किस तरीके से इंडियन जो डॉलर का इकोनॉमी चल रही है और वर्ल्ड का चल रहा है, और इसके हिसाब से आप अनुमान लगा सकते हैं कि इन फ्यूचर में भारत की इकोनॉमी कैसी होने वाली है, क्योंकि आपको देखने को मिल रहा है वर्ल्ड इकोनॉमी से ज़्यादा बेहतरीन तरीके से भारत की इकोनॉमी क्या हो रही है, रन कर रहा है। बात करेंगे हम लोग बजट होता है क्या। सरकार पूरे साल रिसिप्ट करती है, यानी पैसे कलेक्ट करती है। अलग-अलग सोर्स हैं जहाँ से सरकार की रेवेन्यू जनरेट होती है और फिर उसी जनता के पैसे को अलग-अलग जगह पे इन्वेस्ट करती है। इन्वेस्ट करने के मतलब का ये खर्च करती है, एक्सपेंडिचर करती है, जिससे हमारे देश का इकोनॉमी का विकास हो सके, देश के लोगों का विकास हो सके। तो आज के हम लोग मेन जो मुद्दा है कि सरकार कहाँ से पैसे रिसीव करती है और उस पैसे को कहाँ खर्च की है। जहाँ खर्च किए उस सेक्टर्स पे हम लोग फोकस करेंगे और देखेंगे कि उस सेक्टर से रिलेटेड कौन से ऐसे Mutual fund हैं, कौन से ऐसे शेयर हैं जहाँ पे आप अपने पैसे को इन्वेस्ट करके एक अच्छा खासा रिटर्न्स पा सकते हैं। <clears throat> तो जो रिसिप्ट्स ऑफ मनी के बारे में बात करेंगे तो मेन जो है वो कहाँ से पैसे रिसीव करती है। तो टोटल जो हमारा इनकम है उसमें बोरोइंग 28% है। बोरोइंग क्या मतलब उधार लेती है, चाहे वो वर्ल्ड बैंक से ले हो या अदर कंट्री से या आरबीआई से, जहाँ से भी लेती है, तो उधार लगभग 28% के करीब उसने उधार लिया है। इनकम टैक्स से 19% कलेक्ट किए पैसा, जीएसटी से 18% का, कॉर्पोरेट टैक्स से 17%, कॉर्पोरेट यानी जो कि इंडस्ट्री से रिलेटेड होता है। Union excise duty 5%, excise duty यानी जो हमारे देश के अंदर जो भी मैन्युफैक्चरिंग होता है वहाँ से जो टैक्स कलेक्ट करती है मैन्युफैक्चरिंग टैक्स, उसको बोलते हैं हम लोग एक्साइज। नॉन टैक्स रिसिप्ट यानी फीस, फाइन, ये सारी चीज़ें वहाँ से रिसीव की है। कस्टम यानी जब आप इंपोर्ट करते हैं बाहर से, दूसरे कंट्री से, जब गुड्स को क्या करते हैं आप इंपोर्ट करते हैं, उस सिचुएशंस में इसको बोलते हैं हम लोग इंपोर्ट कस्टम ड्यूटी। और नॉन डेप्ट वन परसेंट है भी, कस्टम से चार परसेंट है, और नॉन डेप्ट जो है उससे हमको वन परसेंट का, नॉन डेप्ट का मतलब कि कुछ एसेट्स हैं, कुछ ऐसी चीज़ें फालतू चीज़ें जिसको बेच करके सरकार क्या करती है, रेवेन्यू जनरेट करती है। अब ये सारे पैसे हमने कलेक्ट किया है, यानी रिसिप्ट मनी है अदर अदर सेक्टर से, सोर्सेज से, जहाँ से गवर्नमेंट क्या की है, अपना पैसा रिसीव किया। अब इन पैसे को सरकार क्या करती है कि अलग-अलग सेक्टर्स में खर्च करती है। पहले हम लोग बात करेंगे कि कौन-कौन से चीज़ें हैं जहाँ पे पैसा खर्च किया गया है। इसके अलावा वो कौन सी जगह है जहाँ पे कौन से सेक्टर्स हैं जहाँ पे आपको अधिक से रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे जो, आ, जो पैसा गया है आपके रुपीस गोज टू कहाँ कहाँ कौन से सेक्टर्स है जहाँ पे पैसे आपके गए हैं, तो उन सेक्टर्स की अगर हम लोग डिस्कस में बात करें तो सबसे मेन चीज़ है इंटरेस्ट पेबल बीस परसेंट। आप समझ रहे हो पूरे बजट का ट्वेंटी परसेंट आपको इंटरेस्ट पे करने में चला जाता है। हमारे देश के इकोनॉमी का डेवलपमेंट क्या होगा यार, समझ सकते हो। इंटरेस्ट पे समझ रहे हो कि हमने दूसरे से लोन लिया है और उस लोन के इंटरेस्ट पे कर देते हैं पूरे बजट का पूरे ट्वेंटी परसेंट। सोचिए कितना कर्जा है। तो सबसे मेन चीज़ है कि भाई भारत सरकार को चाहिए कि डेप्ट बर्डन को कम करे, बहुत ह्यूज डेप्ट बर्डन है हमारे देश के ऊपर। सब्सिडी सिक्स परसेंट देती है, <laughs> सब्सिडी समझ रहे हो, जो राहत कुछ छूट। डिफेंस सेक्टर्स में एट परसेंट का खर्चा किए और सेंट्रल सेक्टर्स स्कीम होते हैं कुछ sector sector central sectors scheme जिसको हम लोग आगे देखेंगे कौन से सेक्टर्स स्कीम है जहाँ पे पैसे खर्च करती है। सेंट्रल उसमें सोलह परसेंट का सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम, उस सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम भी है, वहाँ पे भी लगभग आठ परसेंट करीब पैसा खर्च करती है। फाइनेंशियल कमीशन पे आठ परसेंट, पेंशन पे चार परसेंट, टैक्स एंड ड्यूटीज़ पे twenty percent and other expenses पे नाइन परसेंट क्या करिए एक खर्च कर रही है। तो कुछ जगह है जहाँ पे पैसे को क्या करिए खर्च करती है। अब हम लोग बात करें कुछ सेंट्रल स्कीम जो सरकार लाई है, जैसे मनरेगा महात्मा गांधी, इसमें क्या होता है कि हंड्रेड डेज का वर्क होता है, लोगों को कम से कम हंड्रेड डेज का वर्क मिलता है रूरल एरिया यानी ग्रामीण क्षेत्र में। तो उन क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में कम से कम क्या होता है कि इस फंड को, तो इसमें कम पहले था साठ हज़ार करोड़ के करीब इसके बजट होता करता है, अब इसको बढ़ा करके छियासी हज़ार करोड़ कर दिया है, यानी लगभग आपका छब्बीस हज़ार करोड़ का जो इंक्रीजमेंट हुआ इस बजट में। उसके बाद आयुष्मान भारत, नाम सुना है आयुष्मान भारत, जो कि फ्री में पाँच लाख रुपए तक का आपको एक फ्री ऑफ कॉस्ट हॉस्पिटल यानी ट्रीटमेंट की व्यवस्था की जाती है, उसको बढ़ा करके बहत्तर सौ था, अब पचहत्तर सौ करोड़ कर दिया गया।
मेन जो आता है यहाँ पे कुछ सेंट्रल स्कीम जैसे प्रोडक्शन के लिए इन्होंने चार हज़ार चार चार हज़ार छः सौ पैंतालीस था, अब छः हज़ार दो सौ करोड़ कर दिया गया है। मेन इसमें जो मेन सेक्टर्स हैं जैसे development of semiconductor and the display manufacturing, mobile sector, semiconductors, electronic device, इस तरह के चीज़ों में भी बजट इन्होंने बढ़ाया है। पहले तीन हज़ार करोड़ था, अब इस बजट को कर दिया गया है छः हज़ार नौ सौ तीन करोड़, यानी यहाँ भी बजट इंक्रीज हुआ है। तो आप ऐसे सेक्टर्स जहाँ पे सेमीकंडक्टर्स, मोबाइल फ़ोन, ये सारी चीज़ें टेक्नोलॉजी बनाती है, तो वहाँ पे पैसे इन्वेस्ट करने के लिए चांसेस हैं। इसके अलावा सोलर पावर जो ग्रिड है ना, सोलर पावर, यहाँ पे भी इन्होंने अपना बजट बढ़ाया है, यानी कि लगभग 4970 करोड़ था, अब इसको बढ़ा करके 8500 करोड़ कर दिया, यानी लगभग डबल ही करीब। तो जितने भी सोलर पावर बनाने वाली कंपनियाँ हैं या ऐसी जगह है जहाँ पे आप पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो उसमें अच्छा खासा रिटर्न्स इन फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन जो इलेक्ट्रॉनिक ईवी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स है, उस पर गवर्नमेंट ने फोकस किया और उसके लिए इन्होंने भी बजट लॉन्च किया है। लगभग दो दो सौ टू नाइन्टी सेवन करोड़ था पहले, अब इसको बढ़ा करके छः सौ करोड़ कर दिया है। तो ईवी है तो यहाँ पे आपके बहुत सारी चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स जिसमें आपको बैटरी सेक्टर्स में बहुत ज़्यादा फोकस देखने को मिल सकता है। जो मेन इस बजट में था वो है कैपिटल एक्सपेंडिचर, और कैपिटल एक्सपेंडिचर में आपको देखने को मिल रहा है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर को समझते हैं पहले क्या होता है। सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर पे ज़्यादा फोकस किया है। इंफ्रास्ट्रक्चर यानी रोड, रेलवेज, ब्रिज। अब जब इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट होगा तो कैपिटल एक्सपेंडिचर वही होता है जहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए एसेट्स इंक्रीज किया जाता है। अब कैपिटल एक्सपेंडिचर पहले बारह ट्वेल्व पॉइंट सेवन लाख करोड़ था, अब हो गया है पंद्रह लाख करोड़, लगभग टू पॉइंट थ्री लाख करोड़ का इंक्रीजमेंट हुआ है। अब जब कैपिटल एक्सपेंडिचर इंक्रीज कर रहा है, इसका सीधा ये मतलब हुआ कि आपको जो भी बिल्डिंग्स, रोड बनाने में जो भी मटेरियल्स यूज होते हैं उसके शेयर की प्राइस बढ़ जाएंगी। ब्रिज बनाने में सीमेंट, लोहे के जो कंस्ट्रक्शन, तो इस तरह के चीज़ों में आप पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। यानी कहिए कि जो सेक्टोरियल फंड है इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, उसके प्राइस में इंक्रीजमेंट होने की चांसेस है। उसके बाद एफडीआई भी बढ़ के लगभग दुगना हो गया, 298 था पहले, अब हमारा 596 हमारा सेक्टोरियल फंड बन, यानी एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो यहाँ से भी तो लगभग आप इस बजट से इतना ध्यान देने वाली बात है कि इसमें आप लॉन्ग टर्म के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर्स पे गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा फोकस किया है, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेगा तो हमारे देश के इकोनॉमिक में अपने आप डेवलपमेंट होगा। तो आप इन सेक्टर्स से रिलेटेड जितने भी मार्केट हैं इंफ्रास्ट्रक्चर्स में, जिससे कि आपको मशीन्स जो कंपनी जहाँ पे आपको कैपिटल गुड्स बनाती है उसमें इंक्रीजमेंट देखने को मिल सकता है। टेक्नोलॉजी में इंक्रीजमेंट जो टेक्नोलॉजी बनाती है, सोलर पावर वहाँ की इंक्रीजमेंट देखने को मिल सकता है। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स में बैटरीज जो बनाती हैं उनकी प्राइस में थोड़ा सा आपको देखने को रिलेटेड मिल सकता है। तो ये हमारा मिला जुला के कुछ भारत के जो अभी बजट इंटरिम बजट आया था इसमें था। तो इसमें एक आप कह सकते हैं कि ऐसे बजट जो कि totally focus on the capital expenditure. अब कैपिटल एक्सपेंडिचर से रिलेटेड जो भी फोकस किया गया इन चीज़ों में आप अच्छा खासा इंक्रीजमेंट और रिटर्न्स आप देखने को मिल सकता है। तो भाई समझ गए कहाँ पैसा इन्वेस्ट करना है। सेक्टोरल सेक्टर यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर्स आप वहाँ पे कर सकते हैं, वहाँ पे अच्छे खासे ग्रोथ आपको देखने को मिल सकते हैं और इससे रिलेटेड जितने भी चीज़ें वहाँ भी आपको अच्छे खासे रिलेटेड मिल सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।